दोस्तों आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए आलू के कुरकुरे लच्छा पकौड़े। और ये लच्छा पकौड़े इतने ज़्यादा कुरकुरे बनते कैसे हैं, क्या है इनका राज, आज इस वीडियो में हम जानेंगे यही कि लच्छा पकौड़े इतने ज़्यादा कुरकुरे और क्रंची कैसे बनते हैं, क्या ऐसी ख़ास ट्रिक लगानी पड़ती है या क्या चीज़ डालनी पड़ती है जिससे ये इतने करारे बनते हैं। तो चलिए फटाफट से देर ना करते हुए हम देख लेते हैं कि ये लच्छा पकौड़े कैसे बनते हैं और इतने कुरकुरे ये कैसे होते हैं। इनकी खनक सुनिए आप, तो फिर चलिए खोलते हैं इनका राज। हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मैं हूं रश्मि और आप मेरे साथ देख रहे हैं Zaika-E-Rasoi. दोस्तों आज हम बना रहे हैं आलू के कुरकुरे लच्छा पकौड़े, जिसमें ना हम सोडा डालेंगे और ना ही कोई और चीज़ डालेंगे, जिससे कि ये इतने ज़्यादा कुरकुरे बनेंगे, इतने क्रंची बनेंगे। तो कैसे बनेंगे ये, तो आइए देखते हैं बिना किसी ख़ास ट्रिक से ये लच्छा पकौड़े इतने ज़्यादा कुरकुरे कैसे बनते हैं, जिसमें हमें कोई ख़ास ट्रिक भी लगाना नहीं पड़ती। तो हमने यहाँ पर सिंपल तरीके से आलू के चिप्स बना लिए हैं। अब चिप्स को हम इस तरह से बारीक बारीक लच्छे में कट कर लेंगे। कई सारे चिप्स लिए हैं हमने, उसको हम इस तरह से कट करेंगे और इनसे हमें बारीक बारीक लच्छे मिल जाएंगे। तो लच्छे ज़्यादा मोटे नहीं होने चाहिए और ना ही ज़्यादा बारीक होने चाहिए। ये देखिए मैंने लच्छे सारे तैयार कर लिए हैं और ये अब इनको हम पानी में डाल देते हैं। ज़्यादा देर तक बाहर नहीं रखना, नहीं तो फिर ये काले हो जाएंगे। और इन्हें दो बार हमें धो लेना है, उसके बाद हमें इसे पानी में ही पड़े रहने देना है। तो ये देखिए हमने दो बार इन्हें धो लिया है और ये अब पानी में हैं और ये ज़्यादा क्रंची रहेंगे। और इस तरह से हम पानी इसका निकाल देंगे। तो चलिए तब तक हम बेसन तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने तीन स्पून बेसन लिया है। बेसन इसमें ज़्यादा नहीं लेना, मैंने तीन बड़े आलू लिए थे और तीन ही स्पून मैंने यहाँ पर बेसन लिया है। एक स्पून मैंने इसमें कुटी हुई लाल मिर्च डाल दी है, नमक डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग, और मैंने दो पिंच हींग डाली है और मैंने यहाँ पर दो से तीन स्पून डाल दी है कसूरी मेथी। और इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसका एक गाढ़ा पेस्ट बना लेंगे। बेसन को हमें बहुत गाढ़ा घोलना है, ज़्यादा पतला नहीं रखना, क्योंकि इसमें जब हम आलू डालेंगे तो आलू नमक के साथ मिलकर अपना पानी छोड़ देंगे, तो इसलिए हमारा बेसन ज़्यादा पतला हो जाएगा। तो इसलिए हमें थोड़ा गाढ़ा बेसन घोलना है। कितना गाढ़ा, बस ये देखिए इतना गाढ़ा हमें घोलना है, इससे ज़्यादा पतला हमें नहीं करना। ये देख सकते हैं आप, ये बहुत देर में इससे नीचे गिर रहा है, तो इसका मतलब ये बिल्कुल ठीक है। तो चलिए हमारा बेसन तैयार हो गया है। अब हम क्या करेंगे, सारे लच्छे निकाल कर पानी में से निकाल लिए हमने पहले ही। अब इनको थोड़ा और अच्छे से निचोड़ कर इसमें डाल देंगे बेसन में और इनको अच्छी तरह से हम बेसन में मिक्स कर लेंगे। पहले हमने थोड़े लच्छे डाले हैं और इनको हम मिक्स कर रहे हैं, फिर उसके बाद हम दोबारा सारे लच्छे डाल देंगे और फिर इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी इसमें अब बिल्कुल नहीं डालना, क्योंकि आलूओं से पानी निकलेगा तो फिर बस उसी में ही इतना पतला हो जाएगा। तो ये देखिए लच्छे हमने अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। इतना बेसन होना चाहिए, ज़्यादा बेसन ना हो इनमें लच्छों में। अगर ज़्यादा बेसन होता है तो क्या होता है कि लच्छे ना सॉफ्ट बनते हैं, इतने क्रंची नहीं बनते। तो हल्का बेसन, इसीलिए मैंने इतना कम बेसन लिया है और पतला पतला रखा है।
मतलब पतला तो वो खुद ही हो जाता है आलू मिक्स करते करते। तो बस अब हम इनको इस तरह से थोड़ा फैलाते हुए डाल देंगे। गोल पकौड़ी बना के नहीं डालना, हमें थोड़े फैले फैले लच्छे डालना है ताकि ये ज़्यादा क्रंची बने, क्योंकि फैले हुए लच्छे हम डालेंगे चपटे करके तो ज़्यादा क्रंची बनेंगे। अगर हम गोल गोल पकौड़ियों की तरह डाल देंगे तो फिर ये इतने ज़्यादा क्रंची नहीं बनेंगे। तो कुछ देर इसे फ्राई होने के बाद हम इनको पलट देते हैं, क्योंकि एक साइड से थोड़ा गोल्डन कलर आ जाए तो दूसरी साइड से भी मंगाना ज़रूरी है। तो बस इनको कुछ देर बाद हमने पलट दिया है और इन दोनों दोनों साइड इन पर एक गोल्डन सा कलर आने तक हम इनको फ्राई करेंगे। और स्लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें इन्हें फ्राई करना है, ज़्यादा तेज़ आंच नहीं रखनी। अगर ज़्यादा तेज़ रखेंगे तो फिर क्या होगा, ये ऊपर से झुलस जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे और इतने अच्छे क्रंची नहीं बनेंगे। तो ये हमारे दोनों तरफ से लच्छा पकौड़े क्रंची हो गए हैं, गोल्डन कलर आ गया है इन पे। तो बस अब हम इनको बाहर निकाल लेते हैं और अपना जो दूसरा बैच है उसको भी इसी तरह हम तैयार कर लेते हैं। ये देखिए मैं किस तरह डाल रही हूँ, थोड़ा फैला के। तो बस इसी तरह आपको भी डालना है। तो चलिए अब हमारे सारे लच्छा पकौड़े तैयार हो गए हैं। ये देखिए आपने आवाज़ तो सुनी होगी, इनको जब मैंने डाला है प्लेट में तो कितनी ज़्यादा आवाज़ आई है, तो इससे ही पता चल रहा है ये कितने ज़्यादा क्रंची हैं। अब इन्हें आप इफ्तार में बनाइए या फिर बरसात के मौसम में बनाइए, तब भी बड़ा मज़ा आएगा, या फिर आप इन्हें शाम की चाय के साथ खाइए, बहुत मज़ा आएगा। तो दोस्तों कैसी लगी आप लोगों को मेरी ये लच्छा पकौड़े की सिंपल सी रेसिपी? अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलती हूँ, मिलती हूँ आपसे फिर किसी ऐसी ही सिंपल सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।